हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि अब आपको स्टार्टिंग के दो वीडियोस देखने के बाद में कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्ज देना हो, क्योंकि Magnet Brains चैनल पे आपको ये सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाई जाती हैं। साथ साथ में चाहे देखिए आपको IIT, JEE, NEET, NTSE, olympiad और आपके आई और बैंकिंग एसएससी किसी की भी तैयारी करनी हो, मतलब कोई भी आपका कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो उसकी तैयारी आप कर रहे हैं तो भी आप कहीं पे पैसे खर्च मत कीजिए, कहीं जाइए मत। Magnet Brains चैनल पे घर बैठे फ्री में ये सारी चीज़ें आप शुरू कर सकते हैं। कक्षा ग्यारहवीं sanskrit vyakaran के Core और Elective में धातु रूप में parasmaipad की धातु हमारी कथ पर हम आ चुके हैं और इसके अब हम रूप देखने वाले हैं कि ये जो हमारी कथ धातु है इसके क्या रूप बनते हैं। धातु और रूप होता क्या है को तो पाँच मिनट में हम फटाफट से आपको बता देंगे कि हम जो भी काम करते हैं उनको जिन शब्दों से संस्कृत में दर्शाया जाता है उनको धातु कहा जाता है। और क्योंकि जो काम होता है, क्रिया होती है, वो निरंतर हर समय चलती रहती है, लेकिन जिस जिस समय में हम जीते हैं वो हमारा वर्तमान समय चलता है और जो हमारा बीत गया है समय उसको भूतकाल कहा जाता है और आने आगे आने वाले समय को भविष्य काल कहा जाता है। तो संस्कृत में भी हमारे वर्तमान वक्त समय को लट लकार से दर्शाया जाता है, बीते हुए समय को लंग लकार से और आने वाले समय को लिट लकार से दर्शाते हैं। ठीक है, ये तो हो गई काल की बात, लेकिन हम आपको पांच लकारों में पढ़ाएंगे, होते तो दस लकार है, लेकिन पांच लकारों में आपके सिलेबस में दिया हुआ है तो हम आपको पांचों लकार में हर एक धातु की रूप सिखाएंगे। अब देखिए यहाँ पे तीन लकार तो हो गए लट, लंग, लिट। ये हमारे क्या करते हैं, काल को दिखाते हैं, यानी समय को दर्शाते हैं कि वो जो क्रिया है वो किस समय में हो रही है। ठीक है, और साथ साथ में लोट और विधिलिंग क्या करते हैं, परिस्थिति को दर्शा देते हैं। कैसी परिस्थिति को, यदि उस क्रिया को आज्ञा के रूप में कहा जाए तो लोट लकार के प्रत्यय लगा देते हैं हम, और अगर उसी क्रिया को हम चाहिए का अर्थ जोड़कर बोल रहे हैं, तब हम चाहिए के उद्देश्य से बोल रहे हैं कि ऐसा करना चाहिए, तो फिर हम विधिलिंग लकार का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम पांच लकारों को पढ़ेंगे। किन के साथ में पढ़ेंगे, पुरुष और वचनों के साथ में। इनको भी समझेंगे, प्रयोग सीखेंगे, हर एक लकार का अर्थ सीखेंगे। ठीक है ना, केवल हमें इतना याद नहीं रखना है कि हमने कहा कि वर्तमान, अगर कोई क्रिया वर्तमान काल में हो रही है तो हम लट लकार के प्रत्यय उसमें जोड़ देते हैं। कौन से प्रत्यय होते हैं, नौ प्रत्यय होते हैं, ती तह अंति, सी थह थ, आमी आवह आमह, ये नौ प्रत्यय हो गए। कहीं पर भी लिख लीजिए, लिख लीजिए ती तह अंति, ती तह अंति सी थह थ, सी थह थ, और आमी आवह आमह, आमी आवह आमह। ठीक है, तीतः अंति सी थह थ आमी आवह आमह, ये हमारे क्या हो गए, लट लकार के नौ प्रत्यय हो गए। इनको हर धातु में जोड़ते हैं, लेकिन धातु में जब जोड़ते हैं यानी क्रियावाची शब्द में जब हम जोड़ते हैं तो उस क्रिया में कुछ ना कुछ परिवर्तन होता है, हर धातु में होता है। इसीलिए हमने हर धातु के आपको रूप बता रहे हैं, नहीं तो अलग से हमें बताने की क्या ज़रूरत थी, हम केवल कह देते कि आप इस प्रकार से प्रत्यय जोड़ दीजिए, आपकी क्रियाएं बन जाएंगी। लेकिन जो परिवर्तन होते हैं वो भी हम आपको हर एक में बताते जाते हैं। हो सकता है कि कोई ये पहली बार ही वीडियो देख रहा हो, है ना, तो उसको तो जो हम पिछले वीडियो में चीज़ें बता चुके हैं तो वो तो उसको रह गई, वो तो नहीं आएंगी समझ में। अब कभी ये सोचिए कि अगर वर्तमान काल की बात है तो उसके लिए नो प्रत्यय की क्या ज़रूरत है, एक से ही काम क्यों नहीं चलाया गया। तो भाई संस्कृत बहुत ही लॉजिक वाली भाषा है, बहुत ही साइंटिफिक है, सबके लिए बढ़िया अलग-अलग चीज़ें बनी हुई हैं। ऐसा नहीं है कि इसके लिए भी हैं, उसके लिए भी हैं और सबके लिए भी हैं। बालक करते हैं, हम करते हैं, बालक के लिए भी है लगा रहे हैं और हम के लिए भी है लगा रहे हैं। ठीक है, दो बालक कर जाते हैं और हम जाते हैं, तो दो में भी है लग रहा है और हम में भी है लग रहा है। लेकिन संस्कृत में जो भाई, क्योंकि काम करने वाला कौन होता है, कर्ता होता है, कर, और ये पुरुष कौन है, पुरुष कौन है, पुरुष कोई व्यक्ति है क्या, कोई पुरुष है या महिला? महिला वाले जो पुरुष होते हैं भाई, महिला वाले नहीं, यानी महिला और पुरुष में हम कहते हैं कि एक मैन होता है, एक विमेन होता है, तो उस मैन की बात नहीं करी जा रही है। यहाँ पुरुष का मतलब है व्यक्ति, ऐसा कोई भी व्यक्ति हो, व्यक्ति हो, यहाँ पे वस्तु हो, कोई भी सजीव हो या निर्जीव हो, उन्हीं के बारे में यहाँ बात करी जा रही है जो काम कर रहे हो, बस जो काम कर रहे हो, काम को कर रहे हो, उसको हम क्या कहेंगे, पुरुष से दर्शाते हैं, जिसको हम कर्ता भी कहते हैं। क्योंकि काम करने वाला नहीं हो ये तो कहने की क्रिया कौन करेगा, बताइए। कर्ता यदि नहीं होगा तो ये क्रिया हो सकती है नहीं। इसी कर्ता को क्या किया गया, तीन श्रेणियों में विभाजित किया गया। कौन कौन सी में, प्रथम, मध्यम और उत्तम। तीन प्रकार की तीन कैटेगरी बन गई, प्रथम, मध्यम, उत्तम। अब किस कैटेगरी में कौन से लोग आते हैं, तो कहा मैं उत्तम, तुम मध्यम, बाकी सब प्रथम। तो कह दिया हमने मैं उत्तम, यानी उत्तम पुरुष की कैटेगरी में मैं आए, आएगा।
मैं का मतलब ये नहीं कि मैडम आएंगी बस हमने मैं कह दिया तो हम अकेले उत्तम हो गए बाकी सब हो गए, नहीं। मैं जो शब्द है, सर्वनाम शब्द, हर एक व्यक्ति अपने लिए मैं का प्रयोग करता है। तो जब वो मैं का प्रयोग कर रहा है तब उसको उत्तम पुरुष की क्रियाएं लगानी है, ठीक है। जब वो कभी भी हम पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, बोल रहे हैं, तो यदि हम उस क्रिया के साथ में तुम लगा रहे हो कि तुम कहते हो, तुम पढ़ते हो, तुम सोते हो, तुम जागते हो, तुम खाते हो, तुम जा तुम पढ़ रहे हो, तुम लिख रहे हो, तुम हंस रहे हो, तुम बोल रहे हो, तुम नाच रहे हो, तो क्रिया के संग में यदि तुम लगा हुआ है तो क्रिया फिर मध्यम पुरुष की आएगी। क्योंकि मैं जो करता होगा, हर एक व्यक्ति अपने लिए मैं का प्रयोग करता है कि मैं पढ़ता हूँ, मैं लिखता हूँ, मैं सोता हूँ, मैं जागता हूँ, मैं खाता हूँ, मैं पीता हूँ। केवल अकेली हम अपनी बात नहीं कर रहे हैं कि नीलम तिवारी की बात नहीं हो रही है केवल ये, है ना, ये हर एक मैं शब्द की बात हो रही है कि मैं जो भी अब प्रयोग कर रहा होगा, जो भी अपना प्रयोग करेगा मैं शब्द का, उसके संग में हमेशा उत्तम पुरुष की क्रिया लगाई जाएगी। तुम का जहां प्रयोग हुआ होगा उसके संग में मध्यम की आएगी, बाकी सबके लिए प्रथम, बाकी सबके लिए प्रथम। तो आपके मन में संदेह होगा क्या मैं के लिए तीनों क्रियाएं होंगी? बोले नहीं, मैं जब एक वचन में होगा तब एक वचन की क्रिया लगाई जाएगी। मैं जब दो हो जाएगा, यानी एक जो व्यक्ति मैं कह रहा है कि मैं पढ़ा रही हूं, मेरे संग में अगर एक और कोई मेरे साथ में आ जाती है, कोई शिक्षिका या शिक्षक, तो हम कहेंगे मैं पढ़ा रही हूँ, तब भी क्या मैं कहूंगी? नहीं। या मैं दोनों कहूंगी? नहीं। तो हम कहेंगे हम दोनों। तो मैं का ही हिंदी में द्विवचन का रूप बन जाता है हम दोनों। क्या बन जाता है? हम दोनों। और यदि मान लीजिए इसमें देखिए खासियत ये होती है कि मैं होने का भाव बना रहता है, यानी मैं कहीं नहीं है, मैं वो एक कोई व्यक्ति है वो स्वयं को गिन कर ही बात कर रहा है कि मैं पढ़ाता हूँ, हम दोनों पढ़ाते हैं और हम सब पढ़ाते हैं। तो यदि दो से अधिक हो गए हैं तो वो हमारे बहुवचन में पहुंच जाते हैं, हम सब। ठीक है, यानी मान लीजिए कि हम अपने magnet brains की बात कर रहे हैं तो हमने कहा कि मैं magnet brains में संस्कृत पढ़ाती हूँ। फिर इसके बाद कहा कि अब रूपाली मैम को हमने खड़ा कर लिया और हमने कहा कि हम दोनों हिंदी और संस्कृत पढ़ाते हैं, तो कौन हो गए? हम दोनों। उसमें ये नहीं हुआ कि हम कहीं चले गए, रूपाली मैम की बात करने लगे तो हम कहीं चले गए, हम तो वहां पर हैं ही। तो मैं दोनों ना कह के हिंदी में हम कह देते हैं हम दोनों। और फिर इसके बाद में हम और शिक्षकों को लेके आ जाते हैं और कह देते हैं कि हम सब आपको सभी विषय पढ़ाते हैं, तो हम सब हमारा कहाँ आ जाएगा? उत्तम पुरुष के बहुवचन के कर्ता में। ठीक है, तो ये हो गया मैं उत्तम, तुम मध्यम, बाकी सब प्रथम, ठीक है। तो मैं के लिए ये क्रियाएं लगाई जाएंगी उत्तम पुरुष की। फिर आते हैं मध्यम पुरुष पे कि तुम, तुम अकेले हो तो तुम्हारे साथ में, तुम्हारे साथ में यानी जो तुम शब्द कहीं पे लिखा होगा, पढ़ा जाएगा, अनुवाद किया जाएगा, तो तुम जहां पर होगा उसके संग में मध्यम पुरुष की एक वचन की क्रिया आप लगाएंगे। अब तुम दो हो गए, यानी तुम बैठे रहे संग में, तुम्हारे संग में एक और आ गया, तो अब वो क्रिया तुम दोनों मिलकर कर रहे हो, तो कहेंगे तुम दोनों ऐसा करते हो, तो तुम दोनों मध्यम पुरुष के द्विवचन के कर्ता हो गए। द्वि का अर्थ क्या होता है? दो, वचन यानी संख्या, संख्या में यदि एक हो तो एक वचन, दो हो तो द्विवचन, और बहु, बहु का अर्थ बहुत, दो से अधिक है तो बहुवचन। और तुम सभी मिलकर कुछ काम कर रहे हो तो हम कहेंगे तुम सब पढ़ते हो, तुम सब पढ़ते हो, तो ये मध्यम पुरुष के एक वचन, द्विवचन और बहुवचन के कर्ता हो गए। और मैं, हम दोनों, हम सब उत्तम पुरुष के कर्ता हो गए। और बाकी सब प्रथम यहाँ छात्र, छात्रा, बालक, बालिका, कोई भी जो कहने का काम कर रहा हो, पढ़ने का, हंसने का, बोलने का, कोई भी, उन सब के लिए प्रथम पुरुष की क्रिया लगती है। जितनी भी क्रियाएं, केवल कथ धातु की नहीं बात कर रहे हैं, सारी हम बाईस सौ धातुओं की बात कर रहे हैं, दो हजार धातुओं की बात कर रहे हैं। सारी धातुएं जो पुरुष जो होते हैं वो ये यही रहते हैं, यही तीन श्रेणी के रहते हैं। उत्तम और मध्यम के यही फिक्स छह लोग हैं, बाकी और कोई है ही नहीं। हर एक क्रिया का प्रथम पुरुष बाकी सब लोगों के लिए आता है, जनरल कैटेगरी की भीड़, ठीक है। देखा है कहीं पे प्रोग्राम होते हुए तो पहली सीट पे बोले ये कलेक्टर साहब, ये उनके मित्र और ये उनके परिवार के लोग, बस ये फर्स्ट सेकंड थर्ड बस। और दूसरी सीट पे बोले दूसरी सीट में यहाँ पे भाई एसपी साहब, उनके मित्र और यहाँ पे उनके परिवार के, बस। तो यहाँ पे सिर्फ ये ही आ सकते हैं और बाकी फिर जनरल बोले फिर तो भीड़ बैठे रहो, यानी यहाँ पे कोई भी आ सकता है, ठीक है। तो ये उत्तम और मध्यम पुरुष की जो क्रियाएं हैं यही काम करती हैं। ये ये जो कर्ता होते हैं बड़े वीआईपी हैं, ये अपनी क्रियाएं अपने अपने लिए है, अपनी अपनी सीट है, किसी के संग में नहीं जाते हैं, इनके लिए इन्हीं की क्रिया लगानी पड़ती है। इनको संस्कृत में क्या कहते हैं? क्योंकि ये काम करने वाले कर्ता बन रहे हैं तो कर्तरी प्रथमा के हिसाब से हम मैं से शब्द रूप पूछेंगे कि मैं भाई आप आए कहाँ से हो, आपको एक वचन में क्या कहते हैं, द्विवचन में क्या कहते हैं, बहुवचन में क्या कहते हैं। तो मैं कहेगा कि मैं आया हूं अस्मद के शब्द रूपों में, मैं मिलूंगा, मैं मेरे एक नहीं मेरे इक्कीस बनते हैं रूप, कहाँ? अस्मद में। अस्मद के शब्द रूप देखो हमने याद करवाए हैं, उसमें इक्कीस रूप मिलते हैं। और तुमसे पूछा आप कहाँ पे मिलते हो, तो उसने कहा हम युष्मद में मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं? हम युष्मद में मिलते हैं। तो बोले ये भी ठीक बात है। तो अब दोनों ने कहा कि हमारे पास इक्कीस रूप है, इसने भी कहा इक्कीस रूप है, हमें चाहिए कितने? तीन ही तीन चाहिए। कौन कौन से तीन उठा ले? बोले प्रथमा के, यानी पहली लाइन के। तो जैसे ही हम अस्मद के शब्द रूप याद करते हैं तो प्रथमा विभक्ति में क्या बनता है रूप, पहली लाइन में क्या बनता है? अहम आवाम वयम। तो मैं हो जाता है हमारा अहम, द्विवचन में हो जाता है आवाम और बहुवचन में हो जाता है वयम। अब तुमने कहा तो क्योंकि मैं भी काम करने वाला बन रहा हूं, पहचान बता रही हूं तब भी अहम आवाम वयम, और काम करने वाले बन रहे हो तब भी अहम आवाम वयम ही लगाया जाएगा। युष्मद के लिए आएंगे त्वम, प्रथमा विभक्ति के रूप त्वम, युवाम, यूयम। ठीक है, तो अब आ गई हमारे पास ये कर्ता आ गए, तो अब क्रियाएं याद कर लें तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि क्रियाएं हम कहाँ लगाएंगे वो हमें पता होना चाहिए। तो त्वम युवाम यूयम और अहम आवाम वयम, इनके लिए हमारी मध्यम और उत्तम पुरुष की क्रियाएं लगाई जाती हैं, बाकी सब के लिए प्रथम पुरुष की क्रियाएं। अब चाहे उसमें बालक हो, बालिका हो, छात्र हो, छात्रा हो, पुरुष हो, स्त्री हो, कोई भी हो सकते हैं। ठीक है, जैसे हमने कहा पुरुष कहता है तो पुरुष को भी प्रथमा विभक्ति में बदलना पड़ेगा, तो हम कहेंगे पुरुषः कथयति। अब दो पुरुष कहते हैं तो कहेंगे पुरुषौ कथयतः। सभी पुरुष कहते हैं तो कहेंगे पुरुषाः कथयन्ति। ठीक है, बालक बालिका ही लिखो तो बच्चों को लगता है क्या प्रथम पुरुष में क्या बालक बालिका ही होती है? नहीं, पुरुष भी होता है, साधु हो सकता है, मुनि हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। मुनि ले ले तो ये कहेगा मुनि कहते हैं, तो यहाँ हमने लिख दिया मुनि ही कथयति, मुनि मुनौ मुनयः। तो यहाँ पर कहेंगे अगर दो मुनि हैं, दो मुनि कह रहे हैं तो हम कहेंगे मुनौ कथयतः, और कहेंगे बहुत सारे मुनि अच्छी बातें कहते हैं तो मुनयः कथयन्ति। ठीक है, कोई भी हो सकता है, मुनि नहीं हो, यहाँ लड़की हो, लड़के हो, बालक हो, बालिका हो, कोई भी हो सकते हैं। ठीक है, छात्र कहते हैं क्योंकि अब आप पढ़ रहे हैं तो छात्र कथयति, छात्र कहता है, दो छात्र कहते हैं तो छात्रौ कथयतः, और सभी छात्र कहते हैं तो छात्राः कथयन्ति। समझ गए? अर्थात लट लकार के हमारे कौन कौन से हैं? ती तह अंति सी थह थ आमी आवह आमह। प्रयोग हमने आपको सिखा दिए कि प्रथम पुरुष का कर्ता जो भी होगा, अब जैसे हम अनुवाद में एक, एक उदाहरण दिए देते हैं उसी हिसाब से आप सारे अपने प्रयोग करते जाइएगा। जैसे हमने कह दिया कि बालक कहता है या कह रहा है, सब एक बात ध्यान रखिएगा, कहता है या कह रहा है, रहा रही होने पर भी हमारी कौन सी लट लकार की ही क्रिया लगाई जाती है, ऐसा नहीं है कि अलग कोई क्रिया बनती हो। बालक क्योंकि करता है तो कर्तरी प्रथमा, कर्ता में प्रथमा विभक्ति लगाई जाती है। एक वचन लगाएंगे तो बालक हो जाएगा हमारा बालकः, यानी अब कहाँ से प्रथमा विभक्ति? वो शब्द रूप में, शब्द रूपों में पहली लाइन होती है ना, बालकः बालकौ बालकः, एक होगा तो बालकः हो गए, दो हो जाएंगे तो बालकौ हो जाएगा, बहुत सारे होंगे तो बालकः बन जाएगा, क्योंकि कर्ता में प्रथमा विभक्ति ही लगाई जाती है। हमने कहा बालकः कहने को क्या कहा जाता है? कथ। लेकिन कथ धातु में जब तीतः अंति लगाया जाए तो कथति कथतः नहीं बनता है, इसमें पहले या का आगमन होता है। जैसे चिंत धातु में या लगता है, ऐसे ही कथ धातु में पहले या लगता है तब तीतः अंति लगाया जाता है। तो यहाँ कथ हो जाता है कथय, फिर इसमें हम तीतः अंति लगाते हैं। तो कथयति, कथयतः, कथयन्ति, कथयसि, कथयथः, कथयत, इस प्रकार से रूप बनते हैं। कहने को कह दिया, क्या कहते हैं संस्कृत में? कथ, या का आगमन किया जाता है। अब इसमें प्रत्यय कौन सा लगाएं? काल पहचानिए वाक्य में है की बात हो रही है, लट लकार में जाना पड़ेगा। अब लट लकार में जाएंगे तो नौ प्रत्यय बनेंगे, कौन सा प्रत्यय उठाएं? तो बालक से पूछेंगे पुरुष वचन बताओ। तो बालक ना तो अहम आवाम वयम है, ना त्वम युवाम यूयम है, इन छह में से कोई नहीं है तो बाकी सब प्रथम। वचन संख्या में कितना है? कहेंगे एक है। तो क्रिया में यानी वो जो प्रत्यय है, क्रिया में प्रत्यय कौन सा लगेगा? लट लकार का, प्रथम पुरुष का, एक वचन का ती। तो यहाँ हो जाएगा बालकः कथयति। अब यही अगर बालक दो हो गए तो पुरुष वचन वही बना रहा हमारा, कौन वच पुरुष वही बना रहा, लकार वही बना रहा, यानी काल वही है। यहाँ लिख दिया दो बालक कहते हैं, ठीक है। तो बालक हो गए बालकौ, क्योंकि प्रथमा विभक्ति के द्विवचन के कर्ता बन गए, कर्तरी प्रथमा, कर्ता में हमेशा प्रथमा विभक्ति लगती है, द्विवचन के बालकौ बन गए। अब क्रिया कौन सी होगी? बोले कहेंगे क्योंकि है लिखा हुआ है, है हूँ हो कहीं हो लिखा हुआ हो या हमें बोलना हो या हमें पढ़ना हो, तो सबके लिए हमें है हूँ हो अगर दिखाई दे रहा है या हमें उसका भाव प्रकट करना है तो उसके लिए लट लकार है। ये कौन है? पुरुष, पहला प्रथम पुरुष है, क्योंकि ना तो तहम त्वम युवाम यूयम ना अहम आवाम वयम, कोई नहीं है। लेकिन है संख्या में दो, तो द्विवचन की क्रिया लगेगी। तो लट लकार प्रथम पुरुष द्विवचन की क्रिया का यहाँ पे आ जाएगा ती तह अंति, तो यहाँ आएगा तह, क्योंकि द्विवचन की बात हो रही है। बालकौ कथयतः। अब यहाँ पे कह दिया बालक कहते हैं, तो बालक अब क्या हो जाएंगे? बहुवचन में बन जाएंगे। बालकः प्रथमा विभक्ति का एक वचन नहीं है, दो नहीं है, बहुत सारे बालक हैं, तो बालकः नहीं आएगा, बालकौ नहीं आएगा, अब क्या आएगा? बालकाः। हम यहाँ लिखाएंगे बालकाः। कहने को कहते हैं कथ, या का आगमन होता है। अब प्रत्यय कौन सा जोड़ेंगे? कहेंगे क्योंकि है लिखा है तो लट लकार में जाना पड़ेगा। पुरुष ये हमारा प्रथम ही है, छह में से तो कोई है नहीं, छह वीआईपी में से है नहीं, तो प्रथम है। लेकिन संख्या में कितना है? बहु है, ज्यादा है, एक नहीं दिख रहा है, दो नहीं दिख रहे हैं, अधिक संख्या में दिख रहे हैं, तो कौन सा आएगा? लट लकार का प्रथम का बहुवचन अंति, तो ये हो जाएगा कथयंती। ठीक है, ये हो गया। अब इसी में मान लीजिए यहां लिखा हुआ होता कि मैं कहता हूं, मैं कहता हूं, तो यहाँ पे मैं को पहले हमें संस्कृत में बनाना पड़ता, क्योंकि मैं कर्ता बन रहा है और कर्तरी प्रथमा, कर्ता में प्रथमा विभक्ति लगाई जाती है, तो हमें मैं के रूप कहाँ मिलेंगे? अस्मद में। प्रथमा विभक्ति में मैं क्या बनता है? अहम, एक वचन में, तो मैं हो गया अहम। कहने को कह दिया कथ, या का आगमन कर दिया। अब लेकिन हमें देखना पड़ेगा कि ये कौन सा, कौन है, पुरुष वचन कौन सा है, लेकिन उसके पहले काल देख लीजिए। बोले हे हूँ हो लिखा हुआ है तो लट लकार की क्रिया आएगी। लट लकार में भी भाई नौ प्रकार की क्रिया मिलती है, तो पुरुष वचन पहचान लीजिए। तो अहम उत्तम पुरुष एक वचन, आवाम उत्तम पुरुष द्विवचन और वयम उत्तम पुरुष बहुवचन का। तो मैं कहाँ आता है? उत्तम पुरुष के एक वचन में। तो क्रिया कौन सी आएगी? उत्तम पुरुष एक वचन की आमी, तो यहाँ हो जाएगा कथयामी। तो का क्या कहते हैं? ती तह अंति नहीं लगाएंगे, सी थह थ नहीं लगाएंगे, आमी लगा देंगे, क्योंकि उत्तम पुरुष एक वचन का कर्ता बन रहा है। हो जाएगा अहम कथयामी। ठीक है, ऐसे ही दो हो तो हम कह देंगे आवाम। अब यहाँ पे हम दो हो जाएं, हम दोनों, हम दोनों कहते, और यहाँ लिख दिया जाए हैं, हम दोनों कहते हैं, तो हम दोनों को कहा जाएगा आवाम। यहाँ पे हमारी जो क्रिया है वो क्या आ जाएगी? उत्तम पुरुष के द्विवचन की आमी आवह, तो यहाँ पे हम कह देंगे कथयावह। ठीक है, अब यहाँ पे हम कहते हैं या हम सब कहते हैं, तो क्रिया क्या आएगी? कहेंगे हमको या हम सबको क्या कहा जाता है? वयम, अहम आवाम वयम बहुवचन। तो यहाँ लिख दिया हमने वयम। ठीक है, अभी हम कहाँ पे अपनी लट लकार की क्रियाओं को पढ़ रहे हैं। अब यहाँ पे बताइए कर्ता कौन, कर्ता हमारा वयम हो गया, तो पुरुष वचन पहचानेंगे, है हूँ हो लिखा हुआ है तो लट लकार तो है ही ये, उत्तम पुरुष के बहुवचन की क्रिया आ जाएगी। क्या आ जाएगी? कथयामः। तो ये हो जाएगा कथयामः, आमी आवह आमह, आमह जोड़ दिया तो ये हो गया वयम कथयामः। ठीक है, इस प्रकार से भाई जो भी हमारा कर्ता होगा उसके हिसाब से क्रिया आ जाएगी। तुम कहते हो लिखा हुआ हो, तुम कहते हो, तो यहाँ पे हो से पहचान लेंगे कि ये किसकी बात हो रही है, लट लकार की। तुमको परिवर्तित करेंगे, कर्तरी प्रथमा, प्रथमा विभक्ति लगाएंगे, तुम के रूप में लेंगे युष्मद में, प्रथमा विभक्ति एक वचन में रूप बनता है त्वम। ठीक है, तो ये हो गया त्वम। यहाँ पे कहा कथ, या का आगमन किया, ठीक है, या का आगमन हो गया। अब क्या करेंगे, अब करेंगे क्रिया का हमें प्रत्यय जोड़ना है, तो तुमसे पूछेंगे अपना पुरुष वचन बताइए। ये कहेगा मध्यम पुरुष एक वचन का करता हूं मैं, तो मध्यम पुरुष एक वचन में हो जाएगा कथयसि। क्या हो जाएगा, कथयसि, त्वम कथयसि। ठीक है, इस प्रकार से द्वे और बहुवचन की क्रियाएं आप क्रमशः लगा लेंगे। ये तो हो गई हमारी लट लकार की बात। अब हम चलते हैं अपने लंग लकार यानी भूतकाल पर। भूतकाल में क्या होगा कि वही क्रिया हमारी कैसी हो चुकी है उसको दर्शाएंगे। तो यहाँ जैसे लिखा हुआ हो कि छात्र कहता था, दो छात्र कहते थे, सब छात्र कहते थे, लड़क बच्चा कहता था ऐसी बात, शिक्षक हमारे बात ऐसी कहते थे, हमारे जो शिक्षक हैं वो हमसे कहा करते थे कि ऐसा करना चाहिए, हमारे दोनों शिक्षक ऐसा कहते थे, हमें पढ़ाते थे, हमसे कहते थे। अब थे का अर्थ आ गया क्रिया में। क्रिया में हिंदी में हमें था थी थे देखने लगता है, ठीक है, संस्कृत में था थी थे नहीं लगाएंगे क्योंकि वो हिंदी का शब्द है, तो क्या लगाएंगे, लंग लकार के प्रत्यय लगा देंगे। कौन कौन से, त ताम न अहतम त अम आओ आम। क्या लगाएंगे, त ताम न अहतम त अम आओ आम। कर्ता हमारे वही रहने वाले हैं कि मैं उत्तम तुम मध्यम बाकी सब प्रथम। अहम आवाम वयम उत्तम पुरुष, त्वम युवाम यूयम मध्यम पुरुष, बाकी सब प्रथम। ठीक है ना। क्रियाएं और भूतकाल में बनाने के लिए एक और काम क्या किया जाता है, मूल क्रिया में पहले अ लगा दिया जाता है, ठीक है, फिर क्रिया लिख दी जाती है, उसमें अ या ई का जो का भी आगमन हो रहा है, इसमें या का आगमन हो रहा है तो वो जोड़ दिया। इसके बाद जोड़ेंगे प्रत्यय, किसके अनुसार, कर्ता के अनुसार। एक छात्र ने कहा था या छात्र कह रहा था या लड़का कह रहा था, लड़की कह रही थी, पुरुष कह रहा था, महिला कह रही थी, शिक्षक कह रहे थे, जो भी, तो हम कहेंगे अकथय और यहाँ पे लगा देंगे त, क्योंकि प्रथम पुरुष का एक वचन का कर्ता बन रहा है। दो छात्र कह रहे थे, दो बालक कह रहे थे, तो हम कहेंगे छात्रौ कथयताम। सभी छात्र कह रहे थे तो छात्राः अकथयन। तुम कह रहे थे, इसलिए हमने ऐसा कहा कि त्वम अकथयः, तुमने कहा था, तुम कह रहे थे, तुम दोनों कह रहे थे, तो युवाम अकथयतम, तुम सब कह रहे थे, तो यूयम अकथयत। मैं कह रहा था ना, मैंने कहा था, अब मैंने कहा था भी कह सकते हैं या मैं कह रहा था, ठीक है। तो था जहां पे लगा है वहां पे भूतकाल की प्रत्यय लग जाएंगे। अहम अकथयम, मैंने कहा था या मैं कह रहा था, हम दोनों कह रहे थे, हम हम दोनों ने कहा था, आवाम अकथयाम, हम सब कह रहे थे, वयम अकथयाम, ठीक है। अब यहाँ पे ये हो गए हमारे कौन से, भूतकाल की। अब चलते हैं हम क्या करेंगे, अपनी भविष्यकाल की क्रिया को देख लेंगे। भविष्यकाल की क्रिया लट लकार जैसी होती है, उन्हीं प्रत्ययों का प्रयोग किया जाता है। ती तह अंति सी थह थ आमी आवह आमह।
हो गया, बोले कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बस कितना याद रखना है कि इसमें अ नहीं लगता है, केवल भूतकाल में अ लगता है। इसमें क्या लगता है, कहेंगे जो तीतः अंति जो हमारे लटलकार के प्रत्यय हैं उनके पहले भविष्य काल का श्य या स्य लगा दिया जाता है। तो जहां पे भाई बड़े आ की मात्रा वात्रा होती है तो वहां पे तो स लगा देते हैं, और जहां नहीं होती है वहां पहले मूल क्रिया में ई लगाई जाती है, इडागम कहा जाता है उनको। ठीक है, जैसे आपको पढ़ने में तो मिलेगा कि सेट धातुओं में श लगाया जाता है, यानी ये वाला श आता है जिससे कि ये श बन जाता है, फिर तीतः अंति जोड़ते हैं। ठीक है, तो भविष्यकाल में ये चीज बस हमें याद रखनी होती है। जैसे हमने कहा स्था, ठीक है, स्था लिखा है, पा लिखा है, तो इसमें भविष्यकाल के हम जब क्रियाओं का प्रत्यय जोड़ेंगे, भविष्यकाल लिट लकार के प्रत्यय जोड़ेंगे, तो उसके पहले हमें क्या करना पड़ता है कि किन्हीं धातुओं में ई का आगमन होता है, किन्हीं में नहीं होता है। तो किन में नहीं होता है, देखो इनमें पहले से स्वर है तो इनमें नहीं होगा, इसमें ई नहीं लगाएंगे तो साधारण स आ जाएगा। तो हम लिख देंगे स्यति स्यतः स्यंती, पहले लगा देंगे स्य और फिर लगा देंगे तीतः अंति, तो हमारा रूप क्या बन जाएगा, स्थास्यति स्थास्यतः स्थास्यन्ति, ये बन जाएगा पास्यति पास्यतः पास्यन्ति। ठीक है, जब ई नहीं लगी है तब। ठीक है, तो ऐसे बन गया हमारा, फिर इसमें तीतः अंति लगा दिया तो हो गया हमारा स्थास्यति। ठीक है, इस प्रकार से। लेकिन जैसे हमारी पठ हुई, इसमें भाई आधे व्यंजन वाली है तो ई लग जाएगी इसमें, तब फिर इसके बाद में हम तीतः अंति जोड़ेंगे। तीतः अंति के पहले हम क्या जोड़ेंगे, ई आ गई है तो सा का क्या हो जाएगा, श, तो यहाँ पे हो गए हमारा श, फिर लगा दीजिए तीतः अंति, तो श्यति श्यतः श्यंती, तो पठ हो जाएगा, पहले पठी ठा में ई जुड़ जाएगी, फिर जोड़ेंगे हम श्यति श्यतः श्यंती। तो जिनमें क्या होता है, जिनमें ई का आगमन होता है उनको सेट धातु कहते हैं, जिनमें ई नहीं जुड़ती है उनको अनिट धातु कहते हैं। सेट का मतलब होता है स इट, इट का जिसके संग में साथ हो। ई इट में से क्या होता है, इडागम जो कहा जाता है, इडागम इसलिए बनता है इट का आगम होना, आ जाना। ठीक है, टाका इसमें से लोप हो जाता है, ई बच जाती है। तो ले दे के साधारण तौर पे हम ये चीज़ बता देते हैं कि कहीं कहीं पे ई जुड़ती है, कहीं नहीं जुड़ती है। जहाँ ई जुड़ती है वहाँ पे शा लगा दीजिए, जहाँ ई नहीं जुड़ रही है वहाँ पे सा लगा दीजिए। तो इडागम यही होता है, इट का आगमन यानी ई का आगमन। क्या प्रत्यय लगाने के पहले धातु और प्रत्यय के बीच में ई का आगमन। ठीक है, तो ये इडागम भी बता दिया भाई हमने। अब तो सब क्लियर हो गई। तो अब कथ धातु कैसे बनेगी हमारी, कथ या जुड़ रहा है इसमें, या जुड़ गया। अब इसमें क्या करेंगे, ई जोड़ दें, बोले जोड़ देते हैं, ठीक है, आधा या दिख रहा है, कथी हो गया, ई जुड़ी है तो ये हो जाएगा श्य, तो ये हो गया कथिष्य। अब अपने पुरुष वचन के हिसाब से तीतः अंति जोड़ दीजिए, तीतः अंति तो बन गया कथिष्यति, कथयिष्यतः, कथयिष्यन्ति। अर्थ क्या बनेगा, छात्र कहेगा, दोनों छात्र कहेंगे, सभी छात्र कहेंगे, शिक्षक कहेंगे, दोनों शिक्षक कहेंगे, सभी शिक्षक कहेंगे, ठीक है। अध्यापक कहेंगे, अध्यापिका कहेंगी, लड़का कहेगा, लड़की कहेगी, दो लड़के कहेंगे, सभी लड़के कहेंगे, ठीक है। तुम कहोगे, स्पेशल आ गए कर्ता, त्वम कथयिष्यसि तुम कहोगे, युवाम कथयिष्यथः तुम दोनों कहोगे, यूयम कथयिष्यथः तुम सब कहोगे। मैं कहूंगा तो अहम कथयिष्यामि, हम दोनों कहेंगे तो आवाम कथयिष्यावः, हम सब कहेंगे तो वयम कथयिष्यामः, ठीक है। चलिए ये तो हो गए। अब देखिए कोई लट और लिट के की जैसे है कि नहीं है, ती तह अंति सी थह थ आमी आवह आमह, स्या और श्या ही जुड़ता है कि नहीं जुड़ता है, बस कथ धातु में या का आगमन हो रहा है। अब चलते हैं अपने लोट लकार पर। लोट लकार क्या करता है, आज्ञा में बदल देता है उस काम को, उस काम में आज्ञा का अर्थ जोड़ देता है, यानी कहो। अब अगर कहने की धातु को अगर आप किसी को आज्ञा दे रहे होगे या अनुज्ञा कह रहे होगे तो क्या कहोगे, कहो, है ना। गुस्से में भी कहोगे या प्यार में भी कहोगे, कहो, है ना। छात्र कहो, बालक कहो, क्या बात है, है कहेंगे तो कैसे कहेंगे, आज्ञा या अनुज्ञा। तो कैसे कही जाएगी, क्या जोड़े जाएंगे उसमें प्रत्यय, उसमें जोड़े जाएंगे तू ताम अंतु अ तम त आनी आव आम। तो आपको सुन करके कुछ कुछ अपने लंग लकार के याद आए होंगे, त ताम न अह तम त अम आओ आम, मिले कुछ कुछ, है ना। कुछ ध्वनि को थोड़ा सा रिपीट करने की कोशिश कीजिए, समझ में आएंगे। तो त ताम न, भूतकाल जैसे। अब आप कहेंगे भूतकाल जैसे तो दोनों में अंतर क्या है भाई, इसमें भले ही ताम लगा हुआ हो, भूतकाल में भी ताम लगा हुआ हो, लेकिन भूतकाल में अ जोड़ दिया जाता है। भूतकाल की क्रिया इसीलिए सबसे अलग चमकती है क्योंकि इसमें आ होता है। भविष्यकाल की इसलिए सबसे अलग चमकती है क्योंकि इसमें श होता है, ठीक है। और इनमें बोले लगते तो भूतकाल जैसे हैं लेकिन आ नहीं होता है, तो हम समझ जाएंगे कि ये लोट लकार के प्रत्यय जुड़े हुए हैं इसमें। फिर कहा अह तम त, फिर हमने कहा अम आव आम, हो गया बस। अब क्या करना है, इनमें थोड़ा सा परिवर्तन, ता को छोटी ऊ की मात्रा तो तू, ताम, आधे ना को तू और दे दीजिए, यहाँ भी तू वहां भी तू, तू ताम अंतु। फिर यहाँ से विसर्ग हटा दीजिए तो अ तम त, यहाँ सबसे अलग बन जाता है, ना ही अम रहता है ना ही आमी रहता है, यहाँ हो जाता है हमारा आनी। क्या हो जाता है, आनी।
तो ये हो गया आनी, ठीक है। तो ये हट गया, यहाँ ऊ की मात्रा आ गई, ठीक है। ये हो गया ता की जगह पे तू, वहां हो गया हमारा अंतु, ठीक है, यहाँ हो गया आनी। बस इतना परिवर्तन है, बाकी सारे कैसे हैं लंग लकार जैसे, तू तम अंतु अ तम त आनी आव आम। तो हमारे अर्थ क्या निकलेंगे इनके? अर्थ निकलेंगे कि जैसे कहा लड़के कहो, राम कहो, तो राम कथयतु, राम कहो या राम कहो। दोनों बालक कहो, दोनों बालक कहो, क्या बात है, तो बालकौ कथयताम, कहेंगे सभी बालक कहो, सभी छात्र कहो, किसने किसको मारा था कहो, तो कहेंगे छात्राः कथयन्तु। तुम कहो, तुम कहो, तो तुम कथय, तुम दोनों कहो। युवाम कथयताम, कथयतम, और कहेंगे तुम सब कहो, तो कहेंगे यूयम कथयत, ठीक है। मैं कहूं, अब ये आज्ञा नहीं अनुज्ञा हो गई। अहम कथयामि, आवाम कथयाम, वयम कथयाम। मैं कहूं, हम दोनों कहें, हम सब कहें, बोले कह दो जो कहना है। अब आते हैं विधिलिंग लकार पे। विधिलिंग लकार के प्रत्यय क्या करेंगे, उस क्रिया में चाहिए का अर्थ जोड़ देंगे, ठीक है। चाहिए का जोड़ेंगे तो कैसे जोड़ेंगे, कहेंगे छात्र को कहना चाहिए, बालक को कहना चाहिए या बालक कहे। दो तरह से हमें हिंदी में इसके वाक्य मिलते हैं। चाहिए भी विधिलिंग लकार जहाँ पे जुड़ता है उन वाक्यों के दो, दो तरह से अर्थ बनते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा ना, कहते हैं अच्छा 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 अच्छा, तो देखिए एक अच्छा के कितने अर्थ निकल गए। ऐसे ही विधिलिंग लकार में ये पीके याद आ गया होगा ना, पीके याद की मूवी याद आ गई होगी। तो यहाँ पर, यहाँ पर भी हम यही बताना चाह रहे हैं कि जैसे विधिलिंग लकार है ना, चाहिए का अर्थ जुड़ रहा है, तो चाहिए के संग संग में जैसे हमने कभी कह दिया कि बालक कहे, बालक ऐसा कहे, बालक कथा कहे, दोनों छात्र कथा कहें, है ना, दोनों अपनी बात कहें या कहना चाहिए, दोनों तरह के अर्थ में विधिलिंग लकार के हमारे प्रत्यय लगाने हैं। तो छात्रः कथयेत यानी छात्र कहे या छात्र को कहना चाहिए। छात्रौ कथयेताम दोनों छात्रों को कहना चाहिए। छात्राः कथयेयु सभी छात्रों को कहना चाहिए। त्वम कथये है तुम्हें कहना चाहिए। युवाम कथयेतम तुम दोनों को कहना चाहिए। यूयम कथये तुम सबको कहना चाहिए। मुझको कहना चाहिए तो अहम कथयेयम हम दोनों को कहना चाहिए। आवाम कथयेव हम सबको कहना चाहिए तो वयम कथयेम। ठीक है, समझ गए। अब यहाँ पर थोड़ा सा अब हम आप कहेंगे प्रत्यय मैडम कैसे याद करें, जल्दी जल्दी घबरा जाते हो, तो अभी लंग लकार के ही बताए ना, लंग जैसे ही लोट के बने वैसे ही विधिलिंग लकार के बन जाएंगे। त ताम न अह तम त अम अम आव आम।
ठीक है, अब क्या करेंगे, त के पहले ए लगा दीजिए, एत एताम, बस ये सबसे अलग बनता है, ए यू, ये सबसे अलग बनता है बस। ठीक है, एत एताम ए यु, अ की जगह पे ए कर दीजिए, एह एतम एत, यहाँ कर दीजिए अम की जगह एयम, ये हो जाएगा एव, ये हो जाएगा एम, बस बन गए। ठीक है, भूतकाल से किसमें पहुंच गए ये, हमारे विधिलिंग में, जहाँ बीती हुई बात का अर्थ बता रहे थे, यहाँ पे चाहिए का अर्थ जुड़ गया। छात्रः कथयेत, छात्रौ कथयेताम, छात्रा कथयेयुः, त्वं कथये, युवां कथयेतम, यूयं कथयेत। ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा हमारा अहम कथयेयम, आवाम कथयेव और वयम कथयेम। ठीक है, इस तरह से, क्योंकि अब हमने पुरुष क्यों नहीं बदले, क्योंकि पुरुष चाहे किसी भी लकार में हो, किसी धातु के लिए हो, ऐसे ही रहते हैं। छह लोगों के लिए क्रियाएं अलग हैं, मध्यम और उत्तम पुरुष की, बाकी सब के लिए प्रथम पुरुष की क्रियाएं बनी हैं। अच्छा, ये सारे, अब इसका एक काम करना है, केवल ऐसे नहीं सुन के नहीं रख देना है, कथा नहीं है कि कथा बता पढ़े आए और हमने प्रवचन सुन लिए और बैठ गए घर पे, नहीं। अब जो हमने धातु बताई है आपको, ठीक है, क्रियाएं बताई, कर्ता बताए, तो कुछ वाक्य बनाइए, उनमें कुछ दो चार चीज़ें और जोड़ करके आपने क्या कीजिए, उनके वाक्य बनाने के प्रयास कीजिए। तो किताब में भी कई चीज़ मिलेगी तो पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि इसका अर्थ क्या निकल रहा है, है ना। समझना, बोलना, हर चीज़ आसान हो जाएगी, अनुवाद करना आसान हो जाएंगे, सरल लगने लगेंगे जब आप स्वयं भी वाक्य बनाएंगे, है ना। कहाँ मिलने वाले हैं ये सारे वीडियो आपको? हमारी Magnet Brains वेबसाइट पे, यूट्यूब पे और गूगल पे जाइए तो हमारे प्ले स्टोर पे, गूगल के प्ले स्टोर पे जाएंगे तो उसमें भी आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन को। अच्छा, एप्लीकेशन और वेबसाइट का पेज कैसा है, बिल्कुल समान मिल जाता है। यूट्यूब पे जाएंगे प्लेलिस्ट मिल जाएगी, यहाँ पर जाएंगे ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। कब होगा? जब गूगल पे लिखेंगे magnet brains डॉट कॉम या अपनी एप्लीकेशन को खोलेंगे तब। अब ये पेज ओपन हुआ तो यहाँ पे लिखा है एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज में, यहाँ पे देखिए सारे कोर्स जो दिए हुए हैं, जिस कोर्स को आप सिलेक्ट करेंगे उसके क्लास आपको यहाँ दिखाई देने लगेंगे। अब देखिए यहाँ दिखाई दे रहे हैं कोर्सेज, सारी चीज़ें आपको बिल्कुल फ्री में अवेलेबल हैं। अब इंग्लिश मीडियम में गए, क्लास 11th में गए तो देखिए क्लास 11th के सब्जेक्ट की लिस्ट आने लगी, दिखाई देने लगी। अब यहाँ देखा तो संस्कृत भास्वती, संस्कृत व्याकरण भी है, भास्वती पढ़ चुके हैं, पढ़ लीजिए। व्याकरण पर आए, क्लिक किया, व्याकरण का पेज ओपन हो गया। यहाँ पे वॉच ऑल वीडियो में देखिए क्या लिखे हुए हैं, संधि, शब्द रूप, प्रत्यय आदि सब लिखे हुए हैं। अब जिस पार्ट को सिलेक्ट करेंगे उसकी लेक्चर की लिस्ट आपके सामने आ जाएगी, यानी ये 22 लेक्चर हैं तो संधि के 22 लेक्चर दिखेंगे, प्रत्यय के हैं तो 20 लेक्चर दिखने लगेंगे। अब उनमें से हर एक का नाम लिखा है कि कौन सी संधि है, स्वर है, व्यंजन है, स्वर की कौन सी है, व्यंजन की कौन सी है, हर एक नाम के साथ में है।
क्लिक कीजिए, वीडियो ओपन हो जाएगा और साथ साथ में आपको ये पता चलता जाएगा कि कितनी संधि, कितने प्रत्यय, कितने शब्द रूप, कितने धातु रूप आपके लिए हम बना रहे हैं। आपको केवल सिर्फ पढ़ना है, समझना है और उनका प्रयोग अपनी संस्कृत में करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में और धातु रूपों को सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।